हेलो एवरीवन, Kanchan ki Rasoi में आपका स्वागत है। तो आज मैं फिर से लेकर आई हूँ फरा की रेसिपी। तो ये देखिए, मैं आज इसको स्टीम करके बनाने वाली हूँ। तो चलिए इसकी रेसिपी हम करते हैं स्टार्ट। तो ये देखिए, मैंने एक कटोरी भर के चने की दाल भिगा ली थी, तो ये अच्छे से भीग चुकी है। और ये देखिए, आधी कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा उड़द धुली हुई दाल है ये, इसे भी मैंने भिगा लिया है अच्छे से। और अब इसका पानी निकाल देंगे अच्छे से धो के। ये देखिए, पानी मैंने निकाल दिया है, बहुत अच्छे से भीगी हुई है ये दाल। तो इसको हम मिक्सी जार में थोड़ा-थोड़ा करके पीस लेंगे। दोनों दाल को मिक्स करके ही मैं पीसती हूँ। तो थोड़ी सी ये वाली दाल भी डाल लेते हैं उड़द की। तो ये देखिए, मैंने इसे पीस लिया है। थोड़ा दरदरा ही पीसना है, ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे। तो चलिए एक बर्तन में इसे पलट लेते हैं। और ये चावल का आटा ले लिया है मैंने, इसमें थोड़ा सा गेहूँ का आटा भी मिक्स कर देंगे, इससे बनने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। थोड़ा सा गेहूँ का आटा डाल देते हैं तो। तो ये यूपी में ये सबसे ज़्यादा बनते हैं, ये फरे बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में। आप लोग ज़रूर ट्राई करें इस तरीके से जैसे मैं बना रही हूँ। आपको ऑयल वगैरह की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे अच्छे से गूंद लेंगे। इसमें मैंने हल्का सा नमक भी डाल दिया है। आटे को थोड़ा टाइट ही गूंदेंगे। तो ये देखिए, आटा मैंने अच्छे से लगा लिया है। इसे ढक के रख देते हैं थोड़ी देर के लिए, सेट होने के लिए। तो ये देखिए, इधर मैंने दाल मिक्स करके रख दी है। अब हम इसके लिए चटनी पीसेंगे। तो ये देखिए, हरी धनिया और हरी मिर्च और कुछ लहसुन की कलियाँ मैंने ली है, बीस बाईस लहसुन की कलियाँ हैं। तो चलिए इसको रफली काट लेते हैं। अगर आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए इसमें डाल देते हैं मिक्सी जार में। तो बाकी की धनिया भी डाल देते हैं। अब इसमें लहसुन की कलियां भी डाल देंगे। ये देखिए, पंद्रह से बीस मैंने हरी मिर्च ले ली है। इसमें से हम थोड़ा सा ना बचा लेंगे। ये देखिए, दरदरा मैंने पीसा है, तो इसको दाल में ही डाल देते हैं।
तो थोड़ा बचा लेंगे चटनी के लिए, सारा नहीं डालेंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे इसमें। तो चलिए इसे अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं। तो अच्छे से मिक्स हो चुकी है दाल। तो चलिए रेडी करते हैं हम फरा। आटा अच्छे से सेट हो चुका है। तो थोड़ा थोड़ा आटा इस तरीके से लेके गोल गोल घुमा के और हथेली से इस तरीके से घुमाते हुए छोटी छोटी रोटियाँ बनानी है। बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है, ये देखिए इस तरीके से। बाकी की भी रेडी कर लेते हैं। तो ये देखिए मैंने काफ़ी सारी रेडी कर ली हैं। तो इधर जब तक स्टीमर में हम पानी डाल के ढक देते हैं गर्म होने के लिए, स्टीम बन जाएगी जब तक। और इसके ऊपर हम हल्का सा ऑयल लगा देंगे चारों तरफ फैलाते हुए। तो ये देखिए इस तरीके से इसमें हम दाल भरेंगे। ये देखिए थोड़ी थोड़ी ही भरनी है, ज़्यादा नहीं भरेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं अच्छी लगेगी दाल। तो इसी तरीके से सारी हम दाल भर के इसमें सेट कर देंगे स्टीमर में। तो ये देखिए तो ये देखिए सारे रेडी हो चुके हैं। तो चलिए अब हम इसे स्टीमर में रख देते हैं। ये भाप में पकेगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। और जिन्हें कुरकुरे पसंद है, मैंने पहले भी एक वीडियो डाली हुई है फरे की, कढ़ाई में बनाया है उसे, वो कुरकुरे बनाए हैं, बहुत बढ़िया बनते हैं उसमें। तो आप मेरी वीडियो देख सकते हैं यूट्यूब चैनल पे जाके। तो ये देखिए बीस मिनट मैंने पका दिया अच्छे से इसको। तो एक बार चेक कर लेंगे। अभी थोड़ा सा चिपचिपा है, इसे दोबारा ढक देंगे कम से कम दस मिनट के लिए। तो दस मिनट हो चुके हैं, दोबारा से चेक कर लेते हैं। तो ये अच्छे से स्टीम हो चुके हैं, इन्हें निकाल लेते हैं, एक प्लेट में निकाल लेंगे। काफ़ी अच्छे से पक चुके हैं ये। तो ये देखिए दोबारा मैंने रख दिए हैं इसमें, दोबारा से स्टीम होंगे। तो ये भी रेडी हो चुके हैं, इन्हें भी हम निकाल लेंगे।
अगर आप लोगों को मेरी ये फ़रे की रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये देखिए हमारे फ़रे हो चुके हैं रेडी खाने के लिए। बहुत ही चटपटे और बहुत ही टेस्टी। खाएं, खिलाएं, एंजॉय करें। Tata, bye bye.